कि अश्राइब निखिया झाल्टी अपने पिछार विखारत करना जोबने सो निहाल जिल्ली में बेखे हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के कानों में बंच येसा लगना चाहिए ही आवाज बनो जो बोले सो निहाज सभी भाईयों को राम राम सभी बहनों को चड़नों में प्रणाम किसान भाईयों ये लड़ाई कोई मामोनी लड़ाई नहीं है जब आपने इस लड़ाई का बिगुल पंजाब से ठूका तो हरियोना पंजाब उत्तर परदेश राजिस्थान और मैं मज्वे परदेश से भी इस आंदोलन में आया हूँ और मैंने जैसे सेक्रों यूवा और किसान इस आंदोलन में आने के लिए आज तत्तर हैं मेरे भाईयों और मैं तो कहता हूँ और आज इस सिंदू बोर्डर की इस पवित्र धर्दी पर आज सब किसान भाईयों के चलू में में नमन करते हूए पुरे देश से आवान करता हूँ कि ये लड़ाई उनीस सो सेदालिस से पहले जब अंग्रेजु की सरकार हुआ करती थी तो ठर्दाज भगसिंग में लड़ाई लड़ी थी और उनी के नियक्तुक्त में हमने अंग्रेजु को भगाया था और इस देश को आजात किया था आज एक बाद फिर कंपनी का राज आएगा किसानों की जमीन छीनी जाएगी और किसान को दर्दाट ठोकर खाने के लिए मजबूर मोधी सरकार करने को जा रही है जब किसां के बास जमीन नहीं रहेगी, तो हम अपणी जमीन में मज्दूर होंगे, और कैसे मज्दूर होंगे, वह मज्दूर हम घुलामों की तरह मज्दूर होंगे भाइयों, जो इस इंडिया कंपणी में हुआ करता था. वो दोर बदल गया है अब, अब गोर जो है किसानी का नहीं रहा है क्योंकि ये जो सरकार है ये सरकार आपको और हमको लगातार गुम्राह कर रही है आज हमने टेलीविजन के मैट्प्रम से सुना कि प्रधान मंतरी जी की ओर से किसी मंतरी वगेरा ने कहा कि हम तीन वज़े किसानों से बात्चीत करेंगे लेकिन मिर्दाओं के साथ कह सकता हूँ पुधान मंत्री नरेंद्रो मोधी का कल में भासंग सुना था वारांसी के अंदर और वारांसी में पुधान मंत्री जिस तरीके से देश को गुम्राह कर रहे थे और कहते हैं कि हर हर महादेव तो हर हर महादेव से हर हर महादेव नहीं होगा जब तक किसानों का मैं समस्ता हूँ कल्यान नहीं होगा किसानों को उसका उसकी उपच्च का संधाम नहीं मिलेगा तब तक मैं समस्ता हूँ हर हर महादेव नहीं होगा करों कि यह लोग तो संखी लोग हैं जिन लोगों ने अंग्लिजों के जवाने ने भी अंग्लिजों के जिए अपना सर्वुच जहावर कर दिया था यह से लोगों से तक बश सिम्नत करा था है हिंदुस्तान किसानों का है तो किसान भाईयों कर जब धान मंत्र जी मोडी वारंस में यह कह रहे थे कि बोले में नरेंद्र मोडी और मेरी भाश्वा की सरकार जब 2014 में यहाँ पर आई तो बुने हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा पोले के हूँ और धान जो है वो समत्तन मोली में खरीला गया तो यह उन्होंने कहा कि यह रिकाउड है लेकिन नरेंद्र मोडी जी नहीं यह नहीं बताया कि 2014 से पहले किसानों की तमाम फसले बैसे ही समत्तन मोली से उपर बिक्ती थी लेकिन जब मोडी आ गये तो जो किसानों को सिर्फ जूट बोलकर देश को घुम्राह करकर सिर्फ नूटने का काम कर रहे है इस देश के अंदर उनने जो धर्म का जो पाखंड का जो रवया पूरे देश में फेलाया हुआ है मैं समझता हूँ उससे आज बुरे देश को उभरने किया हो सकता है क्योंकि मोडी जी कभी सिक्षा पर बात नहीं करेंगे मोडी जी कभी किसानों को उसकी असल उपचकार देने का की बात नहीं करेंगे मोडी जी कभी अच्छे इलाज की बात नहीं करेंगे मोधी तो ये कहेंगे कि मैंने बोले वो पानी में जहाद चला दिया बोले मैंने वो भुलत ट्रेंगी में वस्ता कर रहा हूं अरे मोधी जी इस देश के अंदर 90% किसानी से लोग अपनी जीनी का चलाते है और अभी किसान नहीं बचेगा तो ये देश नहीं बचेगा मेरे भाईयो मोधी जी के साथ जो लोग हर हर महादे के नारों लगाते है उन लोगों को अच्छे से समझ लेना चाहिए कि मोधी किसान विरोधी है और जो किसान विरोधी है वो मैं समझता हूँ देश विरोधी है और ऐसे देश विरोधी नेता को मैं समझता हूँ हमें सबक सिखाने की अवशकता है वाईयू क्यों क्यों कि आज जिन तीन कानुन को लेकर आज हम यहां पर जो बेखे हुए हैं उनके बारे में आप इस पस्ट जानते हैं क्या है वो तीन कानुन जिनको मोदी जी की सरकार ने जबर दस्ती संसर में पास कराया किसानों से बात नहीं करी बादमेंट के अंदर जब राज जिसन का सेशन बेखा तो उसके अंदर मोदी जी के बाद पहुमत नहीं था वहां उनोंने जबर दस्ती ठक्के से उस कानुन को पास करा मोदी जी को बताना चाहिए ऐसी क्या जरूरत थी जो इस कानून को लोगतन की हट्ट्र करके पास करया गया मैं समस्ता हूं मोदी जी के पास कोई जवाब नहीं है मोदी जी तो सिर्फ और सिर्फ अंबानी अडानी और तमाम पुर्जी पत्यों के चोकीदार है जो भैया उनकी चोकीदारी कर रहा है और हमारे साथ गध्दारी करने का काम कर रहा है इसमें कोई संदेय नहीं है अब लोग तो ये भी कह देते हैं अरे मोदी जी ब्येश से मोती जी ने समाथ नसक्राव काम किया है पहले व्यापारी जब मंदी के बाहर खरीद्श तरह तो इसमें लेकिन नाप कि द्रहाजे और मंदी में तो भीराइबा सकी स्ट लगएगा तो व्यापारी मंदी के बाहर खरीदी करेगा और जब बाहर खरीदी करेगा, तो मंदी में कोई व्यापरी नहीं आएगा, तो किसान वहाँ करेगा भाईयों, ये तो आप मुझे बताओ, और जब व्यापरी के पास, मंदी के बाहर किसान को जब जाना पड़ेगा, तो वो व्यापरी एक यहाँ बेठेगा, एक वहाँ बे मैं सबस्ता को मौती जी ने सबता कर रहे मोधी जी चुह मूदी जी करा है कि वोले हुआ है लिकिन मोधी जी पता होना चाहिए यह सरकारी आकड़े हैं कि हिंदुस्तान में सिर्फ छे पृदिसत किसानों की फस्रें समक्तन मुल्ण में सरकार के द्वारा खड़ी दी जाती है और 94 परसेंट जो फस्रें हैं उसको बिंदाहडे मोदी जी के लोग लुक लेते हैं यह मोदी का असली चलत्र भाईयों इसको समझना होगा यह मोदी बहुत कलाकार आद्मी है यह भारांसी में जाता है हर और बहादेव करता है हर और गंगे करता है लेकिन यह वो लोग है जो रामा रामा हरे हरे और अंदे खाओ खड़े खड़े वाले चरित्र के लोगे जिनका ना राम से नाता है जिनका ना धाम से नाता है और जिनका ना वाहे गुरू से नाता है ये आदमी तो मैं समस्ताओं उस लावन से निजादा पाकंडी है इसने मेरे भाईयों मेरे प्रदेश से कर्ई भौपाय से यहां पर आया कि मूदीजी ने कितनी हिर्पैसा आते हमारे किसानों के वह पानी की बोचाइब ढाली थी आप तरिक प्लिस के पल के तहर्ट दराने का और थम्काने का एक दुस्तास मोजी सरकार में किया है इस मोजी सरकार को मैं समझता हो इसकता में वहने का जिबार नहीं है राम मदोर नोहिया एक बहुत बड़े विचरत थे जो समानता की बात करते थे आज से चानीसीवार्ट फिरु कहा था कि जब संसक्र जब सलकसिक्षूरी हो जाती है तो भयास जो संसद आवरा हो जाती है और यह हमारा प्रधान मंत्री पिछले कई दूलों से सर्कों की सु्म होने के करण आवरा हो गया था इसको ठीकाने लगाने के लिए इस प्रधान मंत्री को स्रही राफ्ते पे चलाने के लिए आज आपने सड़कों पर इखटे होकर ये दिखा दिया है कि हम संसत को भी बदर देंगे वो प्रधान मंत्री को भी बदर देंगे और ये नहीं बदर ये नहीं होगा कि हमको साथ साल में देश के किसानों करना करना चाहता हुँ, कि मोधि जैसे ताना सहा, मोधि जैसे किसान व्योधिनिता को गर्ण हटाना है, तो किसान भाइए निकला और इस धिल्ली के सिंदु गोडर पर आओ, दिल्ली के तमाम रास्तों पर आओ, और मैं समस्थर वे साल बाहैन इस डेश के अंदर पेदा होना चाहिए कि फिर कोई और हुकूमत किसानों के खिलाब कोई कानों संसच के अंदर जबर्वस्ति पास ना करा सके वह एक दाज की सारू को दिखाने कि हो शकता है क्योंकि अत्मान सहोत उपड़ते ही गुरु बेविल सिंग्जी ने अत्मान के सामने करते हैं अन्गाई नहीं कम होता है तो कायर कि मोरा करते हैं जीते जिन्म कोथा है और ठीले धाले ठीले धाले रहने शेक शब्नम गंदस मित भूचाहेँ कि एक दिन संसच द्धी बंदस में नहीं है मैं समझता हूँ किसी भी पुलिस से किसी भी आततान या किसी भी आराजक तक तुसे दर्दिक वशक्तान नहीं है कोई सरकार हमको मार नहीं सकती कोई सरकार हमको दरा नहीं सकती घीता में भगवान किशने अर्जुन से कहा था कि है अर्जुन तेरे साथ में तुझेधन खड़ा हुआ है और उस तुझेधन की चाथी को चीर दे और इस सक्तेचारी बिवेश्था को समात्त कर दे लेगिन अर्भान को किसी की चाथी चीरना नहीं है अर्जुन तो यह बताना है तो सव्धिका उप्भूप करेगा और जीत जाएगा तो इस्थाती का उप्भूप करेगा तो हमको मरना में लेकिन मैं आप से कहना चाहता हूँ हमको इस किसान अंगोलन में जीतना है अर इस जीत को हमिने कर जाएंगे और जबता किसान इसतो नोगस् listeners का में इसनों को आपस जेती चब तक हम यह सैस्थने वाले नियुम्न है जाहेथ च्वार्ण जाहेथ च्वार्ण जाहेथ च्वार्ण जाहे हरा बभादि There जाहे हैं जोट बहुत आनवाद आरजन आरिया दिजा किसाम दिरो बनार यह नो भेज भी किसी